जो एग्जिट पोल आए हैं और जिस तरह से एग्जिट पोल में एक नॉन बायोलॉजिकल व्यक्ति के द्वारा साइकोलॉजिकल स्ट्राइक करने का प्रयास किया गया है अधिकारियों पर, जो उनके कार्यकर्ता हैं, उनका जो मनोबल गिरा हुआ था, जो उनमें निराशा और हताशा थी, उसको बढ़ाने के लिए एग्जिट पोल का सहारा लिया गया। एग्जिट पोल एग्जैक्ट पोल से बिल्कुल अलग है और जिस तरह का एक बेबुनियाद तरीके से बगैर सिर पैर के तरह तरह के एग्जिट पोल दिखाए गए और उनमें कई संस्थानों के द्वारा सिर्फ उन्हीं एग्जिट पोलों को जगह दी गई जिसमें एनडीए की बढ़त थी। बाद में उसको मैनेज करने के लिए कई तरह के और भी एग्जिट पोल आए हैं, जिसमें किसी को उत्तर में ज़्यादा दिखा दिया, किसी को दक्षिण में ज़्यादा दिखा दिया, किसी को पूरब में ज़्यादा दिखा दिया, किसी को पश्चिम में ज़्यादा दिखा दिया। ये देश का चुनाव था और देश के चुनाव में लोग मुद्दों पर वोट देते हैं। मुद्दों पर कभी भी केंद्र सरकार के द्वारा या भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के द्वारा कोई बातचीत नहीं की गई। उसका सीधा मतलब ये है कि जो 10 वर्ष पहले और जो 5 वर्ष पहले उन्होंने जनता से वादा किया था, उस पर वो खड़े नहीं उतर पा रहे थे। जो उन्होंने रोजगार देने की बात करती करी थी, दो सा दो लाख दो करोड़ प्रतिवर्ष और पंद्रह लाख रुपए देने की बात, महिलाओं को सम्मान देने की बात, उस पर वो खड़े नहीं उतरे। इसलिए उन्होंने कभी भी मुद्दों पर बात नहीं की, सिर्फ और सिर्फ चुनिंदों की बात की। चुनिंदों की बात इसलिए मैं कह रहा हूं कि टेलीप्रॉम्प्टर खराब होने के कारण प्रधानमंत्री जी को अडानी और अंबानी के बारे में कुछ बोलने के बजाय वो कुछ और बोल गए और उन्होंने कहा कि जो टेम्पो में पैसा भर भर के जा रहा है अडानी और अंबानी का, अब तक उस पर ना तो किसी देश की संस्था ने, न स्वतंत्र एजेंसी ने कोई पूछताछ करने की जहमत नहीं उठाई है। प्रधानमंत्री जी को बिल्कुल पूछा जाना चाहिए कि वो पैसे कहाँ जा रहे हैं और आपको किन सूत्रों के हवाले से ये बातें सामने आई हैं।
फिर भी जिस तरह से एक माहौल बनाया जा रहा था, उस माहौल को बनाने में वो बुरी तरह से फेल रहे हैं। जो एक्जिट पोल दिखाए गए हैं, उनसे एक्जिट पोल की क्रेडिबिलिटी तो समाप्त हो नहीं वाली है। जो मीडिया के घराने हैं, उनको भी एक बार अपने बारे में पुनर्विचार करना पड़ेगा कि एग्जिट पोल वालों से संबंध रखना है, शेयर बाजार वालों से रखना है, कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को मने मनोबल बढ़ाने के लिए काम करना है, कि जो एक व्यवस्था बनाई गई है उसके लिए काम करना है। पूरे देश में एक दबाव बनाने की कोशिश की गई अधिकारियों पर कि हमारे पक्ष में मतदान होने वाला है, इसलिए जैसा हम कहेंगे वैसा आप करेंगे। और पिछली बार आपने देखा है कि किस तरह से खूंटी में एक प्रयास किया गया था और 1400 वोटों से हराने का काम किया गया था, किस तरह से सारी चीज़ें हुई थी, उस पर हम लोगों ने काफ़ी संघर्ष किया। बावजूद आप जानते हैं एक बार जो चुनाव में फैसला हो जाता है उसको फिर बदलना काफ़ी मुश्किल होता है, तारीख पे तारीख लगाई जाती है और परिणाम कुछ सामने नहीं आ पाता है। तो हम इतना ही कहना चाहेंगे कि जो हमारी तैयारी है, कल अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के आदरणीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने, हमारे नेता आदरणीय राहुल गांधी जी ने, संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल जी ने स्पष्ट रूप से निर्देश दिया है कि अंतिम क्षण तक हम सभी को जो मतगणना केंद्र पर रहेंगे वहां पूरी ताकत से डटे रहना है। जरा सी चूक हुई, आंख बंद, डिब्बा गायब। ये इस मामले में भारतीय जनता पार्टी मास्टर है। तो इसलिए जरा सा भी पलक नहीं झपकने देना है, पूरी तैयारी के साथ जाना है और जब तक काउंटिंग पूरी तरह से समाप्त नहीं हो जाए तब तक वहां डटे रहना है, क्योंकि इसका खामियाजा हम लोगों ने खूंटी में भुगता है और, और पूरे देश का एक जो 2019 का हम लोगों का अनुभव रहा है उसको हमारे नेताओं ने हम सबों के साथ शेयर किया है। आज हमने भी अपने जिला अध्यक्षों के साथ, प्रदेश के प्रभारी जो जिला के प्रभारी हैं उनके साथ और बाकी जो तमाम वरिष्ठ नेतागण हैं, मोर्चा और संगठन के लोग हैं उनके साथ, अग्रणी संगठन के लोग और विभाग के लोगों के साथ चर्चा की है किस तरह से पूरे प्रदेश में हम लोग को एक्टिवेट होकर काम करना है। और जो राहुल गांधी जी ने कहा है कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है, उस पर पूरी ताकत के साथ हम लोगों को अंतिम क्षण तक लगे रहना है। आप लोगों के मन में बहुत सारी जिज्ञासाएं होंगी, आप लोग बहुत सारा सवाल भी पूछना चाहते होंगे, क्योंकि आप लोगों ने एग्जिट पोल दिखाया है तो निश्चित रूप से आप ये चाहेंगे कि एग्जिट पोल को आप कैसे समझ पाए और कैसे आगे बढ़ पाएँ। तो हम एग्जिट पोल को इस तरह से समझते हैं कि हमारे यहाँ एक सीट पर इंडिया गठबंधन के तहत सीपीआई एमएल लड़ रही है चुनाव। वो जो एग्जिट पोल थे उसमें दो तीन सीट दिखाई गई कि इनको मिलेगा, तो ये बिल्कुल तथ्य से परे है। इसी तरह हम तमिलनाडु में नौ सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं, तेरह से पंद्रह हमें दिखाया गया। तो कई बार ऐसा लगता है कि ये जो एग्जिट पोल था वो सिर्फ गुमराह करने के लिए था या किसी व्यक्ति विशेष या पार्टी विशेष को फायदा पहुंचाने के लिए, और पूरे देश का जो मूड है, जिस तरह से देश में बेरोजगारी बढ़ी है, जिस तरह से देश में भूखे लोगों की संख्या बढ़ी है, जो प्रधानमंत्री खुद से कहते हैं, हम नहीं कह रहे हैं, प्रधानमंत्री खुद से कहते हैं कि 80 करोड़ लोगों को मुफ्त में भोजन करा रहा हूं, और उसके बारे में बताते हैं कि और लोगों को बढ़ाऊंगा। मतलब सीधा उनका कहने का मतलब है गरीबी और इस देश में बढ़ने वाली है। तो उसको रोकने के लिए हम लोग पूरी मुस्तैदी के साथ काम करेंगे, और जो आप लोगों के बीच में या जो आम लोगों के बीच में एक भ्रम फैलाया जा रहा है उसको समाप्त कर।
ये परिणाम उनके पक्ष में आया क्योंकि अभी आपने कहा कि वो इस मुद्दा से कोई बात ही नहीं कर रहे।
नहीं, देखिए, अब मुद्दे की बात की बात नहीं है, उन्होंने हमेशा इसी तरह से बात की है।
तो परिणाम वैसा ही रहेगा।
नहीं, अगर आपको ऐसा लगता है तो देखिए, न, देखने का अपना अपना नजरिया है। मैं किस उन्नीस और चौबीस में ये अंतर हुआ है कि 80 करोड़ लोग अब सरकार के मुफ्त भोजन पर आश्रित हैं।
उन्नीस और चौबीस में क्या अंतर हुआ?
अस्सी, ये उन्नीस और इसमें अंतर ये हुआ है कि हमारे युवा, युवाओं की बेरोजगारी बढ़ी है। जो 70 करोड़ युवा हैं उसमें 45 साल से ज़्यादा युवा जो हैं, वर्ष के युवा हैं, वो बेरोजगार हैं। और उस बात को हमने समझाने में और जो बताने में सफल रहे हैं, इसलिए हम ये बात कह रहे हैं।
दूसरा सवाल है, क्या राजे कहने पे काउंटिंग में गड़बड़ी कर देंगे, इसलिए कह रहे हैं कि नहीं हम लोग इस पर आंख एकदम खोले रहेंगे, परवाह नहीं कर रहे हैं।
मैंने कहा कि मनोवैज्ञानिक एक दबाव बनाया गया है और उस मनोवैज्ञानिक दबाव में आप भी आ गए हैं, इसलिए इस तरह के सवाल पूछ रहे हैं। मैं समझता हूं कि जो भी अधिकारी होते हैं, निश्चित रूप से एक भारत सरकार का अधिकारी एक बात जरूर सोचता है, और जिस तरह की बातें सामने आई है, कई जगहों पर अधिकारियों को धमकाया जा रहा है, कई जगहों पर कई तरह की बातें हुई है, इस बिहाफ पे हम लोग ये बातें कह रहे हैं।
दूसरी बात है कि 10 साल में जो भी एक्जिट पोल आया।
तीसरी पर जो मतदान मतगणना केंद्रों पर हमारी पूरी तैयारी है। सभी जगह पे हमारे जो उम्मीदवार हैं और जो हमारे जिला अध्यक्ष हैं वो सभी जगहों पे ट्रेनिंग दे जा, दी जा रही। अभी भी हमारे प्रभारी आदरणीय गुलाम अहमद मीर साहब आए हैं और सीधे वो पंडरा बाजार की ओर गए हैं, जहां पर हमारी ट्रेनिंग की व्यवस्था की गई है। जो लोग रांची लोकसभा संसदीय क्षेत्र के लिए इसी तरह का की ट्रेनिंग गोड्डा में दी जा रही है, इसी तरह की गुमला में दी जा रही है। सभी स्टेशन पे जो जहाँ जो मुख्यालय है लोकसभा की गिनती का, वहाँ पर लोग आज शाम चार बजे से ही पहुँच रहे हैं और कल रात तक वहीं रहेंगे। ये हमारी व्यवस्था है।
अध्यक्ष जी अध्यक्ष जी आप आपसे लेकर राहुल गांधी तक प्रियंका गांधी तक मीडिया पर सवाल उठाते हैं लेकिन मीडिया के उन घरानों का नाम नहीं बताते हैं और नाम लेने से क्या डरते हैं? क्योंकि सारी मीडिया ने तो आपके साथ ऐसा नहीं किया है।
नहीं नहीं, देखिए, अब नाम बता देंगे अगर किसी का कि ये अच्छा कर रहा है तो उसको भी फिर वो लोग गड़बड़ कर देंगे। एक बार एक बार मैं बताने लगा था भाषण में कि भाई जो क्या क्या किया, पूछे कि भाई कांग्रेस ने सत्तर सालों में क्या किया, तो सत्तर सालों में हमने पहले सोचा बता दूं, फिर उसके बाद लगा कि बता देंगे तो जो बचा है वो भी बेच देगा, इसलिए बताए नहीं। तो उसी तरह का सवाल है, इसमें बहुत कुछ नहीं कहना है, आप लोग प्रताड़ित नहीं हो। जो मैं समझता हूं कि झारखंड के मीडिया के साथियों का बराबर सहयोग रहा है, बावजूद मालिकान कुछ भी करे, हम झारखंड में कांग्रेस के अध्यक्ष होने के नाते हम सभी लोगों का धन्यवाद करते हैं कि आपने काफ़ी निष्पक्षता के साथ दिखाया है। और यहाँ का जो एग्जिट पोल आया है, जो कुछ लोगों ने किया है, जो पत्रकार मित्रों ने किया है, वो बिल्कुल सही किया है और उसमें हमें नौ प्लस दिखा रहे हैं, तो निश्चित रूप से मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ।
अध्यक्ष जी आप लोगों के पक्ष में जो रहे वो अच्छा जो आपके पक्ष में नहीं रहे वो खराब। अभी कुछ दिन पहले सट्टा बाजार का भी एक आंकड़ा आया था तब तो आप तारीफ कर रहे थे आपने लिखा कि हमारी सरकार बन रही है।
नहीं, कहाँ आप आ, आपको मैं दिखाऊं, अपना वो मोबाइल दिखा देता हूं, उसमें जो हमने ट्वीट किया है उसमें ये लिखा है कि अब जो है जीतने के लिए लोग सट्टा बाजार का सहारा ले रहे हैं।
एक्जिट पोल आया था
अगर मेरे आप उसको देखिएगा तो हाँ, आंकड़े आंकड़े के हिसाब से मैंने डाला था, आपको दिखा देता हूं, इसलिए कि ये जरूरी है क्योंकि भ्रम की स्थिति बहुत जगह पैदा की जाती है, वो होना नहीं चाहिए।
नहीं सट्टा बाजार के आंकड़ों के हिसाब से आप
तो सट्टा बाजार का भी मामला दिखाता हूं कि मैंने क्या लिखा था।
छोड़िए इसको भ्रम भ्रम दूर कीजिए आप ये बताइए कि क्या सरकार बना रहे हैं क्या आप?
नहीं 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 नहीं, मैंने ये लिखा था कि अब सट्टा, मैंने ये लिखा था, मैं ये दिखा दे रहा हूं फेसबुक पे कि अब सट्टा बाजार के माध्यम से एनडीए सरकार बनाने का प्रयास, फिर भी पहले से कम सीटें आ रही है कांग्रेस।
कितनी सीटें आ रही है झारखंड?
तो अध्यक्ष जी एक्जिट पोल को अगर
होंगे कि इक्यावन किलो का लड्डू बना रहे हैं कि नहीं, इक्यावन किलो के लड्डू में चखा, सबको चखा रहे हैं कि नहीं, तो वो थोड़ा हम लोग से कम उम्मीद की जा सकती है क्योंकि हम लोग ड्रामेबाजी, नौटंकीबाजी, इन सारी चीज़ों से थोड़ा दूर रहते हैं।
अकाउंट भी फ्रीज है आपका।
हाँ, अकाउंट तो पहले से फ्रीज है, आप लोगों को बेहतर पता है, आप लोग उसके भुक्तभोगी रहे हैं, तो इससे बढ़िया बात क्या होगी। और आप लोगों का धन्यवाद भी करूंगा कि बावजूद इतनी भारी संख्या में आए हैं। मैं तो ये सोच रहा था चुनाव समाप्त होगा तो हम लोगों को कोई सुनने वाला नहीं होगा, इसलिए भी मैं आपको आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ।
झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के लिए Bkd News Jharkhand के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को फॉलो करें।